बापू ने दांडी मार्च अंग्रेजों को देश से खदेड़ने के लिए किया था। आज हम भ्रष्टाचार को अरुणाचल से खदेड़ने के लिए हम भी दांडी मार्च करके आए हैं। प्रधानमंत्री जी चाहेंगे कि हमारे अरुणाचल वालों को ज़्यादा परेशान ना किया जाए, उनको ज़्यादा ना सताया जाए, तो हमें जल्दी वो वापस भेज देंगे। अगर वो चाहेंगे कि हम अरुणाचल छोड़ के दिल्ली उनके यहाँ ही रह जाए तो भी हम यहाँ रह जाएंगे। देश की जनता से मेरा हाथ जोड़कर विनती है, हमारी आवाज़ बनिएगा, हमारी आवाज़ को प्रधानमंत्री जी के कान तक पहुंचा दीजिएगा, राष्ट्रपति जी के कान तक पहुंचा दीजिएगा और भ्रष्टाचार को मिटाने की हमारी इस कोशिश में आप हमारा योगदान दीजिएगा, हमारे साथ रहिएगा, हमारे साथ हमारा समर्थन कीजिएगा। कहीं पर भी साफ पानी, साफ हवा दिखता नहीं है, हर जगह भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार। अरे भाई, एक टेबल से दूसरे टेबल फाइल पहुंचाने के लिए टेबल के नीचे से चाय पानी मांगा जाता है। ये भ्रष्टाचारी एक चपरासी के लेवल से लेकर के टॉप सीएम के लेवल तक है, पूरा एक चेन है।
नमस्कार, मैं Montu Raja anti corruption India से स्वागत है आपका। Arunachal Against Corruption जो एक मुहिम अरुणा-, अरुणाचल से स्टार्ट हुई और राजधानी दिल्ली तक पहुंची है, पैदल यात्रा करी है। पहले भी दो तीन बार आपको अरुणाचल में जो समस्याएं हैं जिसके लिए पैदल यात्रा करी गई है, दो हज़ार से ज़्यादा किलोमीटर पैदल चले हैं लोग। Toko Sheetal जी मौजूद हैं। मैडम, अ, जैसे कि आपने पहले भी जानकारी थी, आज आप, अ, प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में मौजूद हैं। क्या ऐसी मजबूरियां हो गई, धरना आप लोग दे रहे हैं, प्रेस क्लब में आ-, आने का आपको क्या आवश्यकता पड़ गई?
हम्म, सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लास्ट टाइम आपने जो हमारा कवरेज दिया बहुत बढ़िया था, लोगों ने बहुत तारीफ की अरुणाचल से, खास करके आपने जो न्यूज़ बनाया था। तो दोबारा आज फिर आप हमारे पास आए, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अ, यहाँ तक आपके सवाल पर आओ तो यहाँ तक आने का हमारा एक ही उद्देश्य है कि चलो हम अगर प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में जाएंगे तो इंडिया का जो नेशनल कैपिटल है, हमारा देश का नेशनल कैपिटल के प्रेस क्लब में अगर हम जाएंगे तो हमें डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से भी डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग, अ, चाहे वो न्यूज़ पोर्टल वाले हो, चाहे वो डीटीएच वाले हो, कोई भी न्यूज़ चैनल हो, रीजनल हो, नेशनल हो, लोकल हो, जो भी हो, यहाँ हमें, अ, उन सारे रिपोर्टर दोस्त से हम मिलेंगे, यही सोच करके हम यहाँ आए थे। और ऐसा भी हुआ, मिले भी सब, बहुत सारे लोग मिले और हमने अपनी प्रॉब्लम्स उनके साथ शेयर किए हैं। हमारे मुद्दों पर, हमारे इश्यूज पर बात चर्चा हुई, बातचीत हुई और हमने लोगों से रिक्वेस्ट किया कि हमारी आवाज़ को और थोड़ा सा आप मदद कीजिए, सहयोग कीजिए, हमारी आवाज़ को प्रधानमंत्री जी के कान तक पहुंचाइएगा।
कितना मुश्किल लग रहा है, मतलब इतनी दूर से आप पैदल चल के आए और यहाँ पे एक अच्छे काम के लिए इतनी मशक्कत करनी पड़ रही है, आप पूरे एविडेंस लेके आए हैं, इतना, अ, मशक्कत करनी पड़ रही है, कैसे देखते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
हम लगे हुए हैं अपनी राज्य में जो जिस प्रकार से जो घोटालाबाज हो रहा है, घपलेबाजी जो चल रही है, उसको हम जड़ से उखाड़ने की कोशिश में लगे हुए हैं। और इस कोशिश की हमारी पहली शुरुआत होगी सीबीआई से। तो हम इसलिए भारत सरकार से सीबीआई को मांगने के लिए आए हैं। अगर हम फ्लाइट से आते या ट्रेन से आते तो शायद उनको हमारी आवाज़ बहुत ज़्यादा सुनाई नहीं देती, इसीलिए हम पद यात्रा करके आए हैं। बापूजी ने हमें सिखाया है सत्याग्रह करना, तो बापूजी के लक्ष्य कदम पर हम फॉलो करते हुए दांडी मार्च बापूजी ने किया था। तो आज हम, बापू ने दांडी मार्च अंग्रेजों को देश से खदेड़ने के लिए किया था, आज हम भ्रष्टाचार को अरुणाचल से खदेड़ने के लिए हम भी दांडी मार्च करके आए हैं। और हम ये यहाँ हमारी ख़त्म नहीं होगी और बहुत ज़्यादा लंबी हमको, हम बहुत आगे तक सोच के रखे हुए हैं। अरुणाचल के ये चोर वाले, लुटेरे वाले सरकार सोच रहे होंगे, चिल्लाएगी, चीखेगी, दो चार दिन शोर मचाएगी, फिर चुप हो जाएगी, वो हमें ऐसे सोच रहे होंगे, लेकिन ये उनकी गलत फहमी है। हम तब तक नहीं हिलेंगे जब तक हम यहाँ से सीबीआई या ईडी दोनों में से किसी एक को भी अगर हम लेके अरुणाचल वापस नहीं जाते हैं तो। और हम ये मांग कर ही रहेंगे, मांग कर ही रहेंगे हम।
क्योंकि देखिए अभी जो है जंतर मंतर पे आप लोग प्रोटेस्ट करते हैं, रोज धरना जो है वो नहीं आप कर पाते हैं, लेकिन आप लोग डटे हुए हैं। कब तक ये धरना आगे चलेगा? क्योंकि अब तक का कहा यह जा रहा है किसान आंदोलन हुआ देश के अंदर, सबसे बड़ा धरना और सबसे लंबे पीरियड तक चलने वाला हुआ था। क्या अब ये Arunachal Against Corruption पे जो आप लोग मुहिम उठा रहे हैं, क्या ये उससे बड़ा धरना हो जाएगा?
हाँ, <clears throat> प्रधानमंत्री जी हमें कितना दिन यहाँ दिल्ली में रखना चाहते हैं ये उन पे निर्भर करता है। अगर प्रधानमंत्री जी चाहेंगे कि हमारे अरुणाचल वालों को ज़्यादा परेशान ना किया जाए, उनको ज़्यादा ना सताया जाए, तो हमें जल्दी वो वापस भेज देंगे। अगर वो चाहेंगे कि हम अरुणाचल छोड़ के दिल्ली उनके यहाँ ही रह जाए तो भी हम यहाँ रह जाएंगे, लेकिन हम खाली हाथ वापस नहीं जाएंगे। ये सारी चीज़ें प्रधानमंत्री जी के ऊपर निर्भर करता है।
अंत में संदेश जो आप अरुणाचल वासियों को देना चाहें और देश की जनता से अपील करना चाहें।
देश की जनता से मेरा हाथ जोड़कर विनती है, हमारी आवाज़ बनिएगा, हमारी आवाज़ को प्रधानमंत्री जी के कान तक पहुंचा दीजिएगा, राष्ट्रपति जी के कान तक पहुंचा दीजिएगा और भ्रष्टाचार को मिटाने की हमारी इस कोशिश में आप हमारा योगदान दीजिएगा, हमारे साथ रहिएगा, हमारे साथ हमारा समर्थन कीजिएगा। अगर आपके किसी भी राज्य में भी अगर इस प्रकार की भ्रष्टाचारी हो रही है तो आप भी आवाज़ उठाइएगा। भ्रष्टाचार को कभी बर्दाश्त मत कीजिए। भ्रष्टाचार एक ऐसा रोग है, इसको फैलने से पहले कैंसर की इलाज हो जाएगी लेकिन इसकी इलाज नहीं होती है, तो इसको फैलने से पहले इसको आप रोकिएगा, इसको रोकना ही इसका इलाज है। एच I V AIDS का भी इलाज हो जाएगा लेकिन भ्रष्टाचार का कोई इलाज नहीं हो रहा है, तो हम अभी जड़ से काटने की कोशिश कर रहे हैं। इस प्रकार हमारी राज्य में फैल चुकी है कि मतलब ये एक वायरस की तरह हो गई है, कहीं पर भी साफ पानी साफ हवा दिखता नहीं है, हर जगह भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार।
अरे भाई, एक टेबल से दूसरे टेबल फ़ाइल पहुंचाने के लिए टेबल के नीचे से चाय पानी मांगा जाता है। ये भ्रष्टाचारी एक चपरासी के लेवल से लेकर के टॉप सीएम के लेवल तक है, पूरा एक चेन है, सिस्टम बन के बैठा हुआ है। इस सिस्टम को हमें काट के फेंकना है। इसीलिए देश की जनता से मेरी अपील है, रिक्वेस्ट है कि भ्रष्टाचार को आप लोग फैलने मत दीजिएगा, फैलने मत दीजिएगा, उसको आगे बढ़ने मत दीजिएगा। और खास करके मेरे अरुणाचल के जनता से तो मेरा ये अपील है, जितना अब तक हो चुका है वो काफी है, इससे ज्यादा और नहीं, और आगे नहीं। इसको यहीं पे हमें रोकना है और यहीं पे रोकना है और यहीं पे हमें खत्म करना है। इसलिए भ्रष्टाचार को रोकने के लिए, इसको खत्म करने के लिए आप लोग सब खड़े हो जाइए, अब जाग जाइए।
बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो जैसे कि आपने देखा, Toko Sheetal जी मेरे साथ मौजूद थी और उन्होंने जानकारी देते हुए तमाम चीज़ें बताई, लेकिन ये करप्शन के खिलाफ जो लड़ाई है कितनी कठिन होने वाली है ये समय ही तय करेगा, क्योंकि पैदल चल लिए दो हज़ार ढाई हज़ार किलोमीटर, अब जनता क्या समर्थन देती है ये भी समय ही बताएगा। क्या है आपकी राय? कमेंट द्वारा अपने विचार हमसे आप साझा कर सकते हैं। अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रस्तुत होंगे। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।